अस्सलाम वालेकुम and welcome to INFOTECH COMPUTER ITC। मैं हूं शयान सिद्दीकी। आज की क्लास में हम लोग ये पढ़ेंगे Pop up menu क्या होता है या उसमें व्यू, Sort By या रिफ़्रेश किसे कहते हैं। वैसे तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा छोटी होने वाली है, लेकिन बहुत ज़्यादा यूज़फुल और इम्पोर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए, तो लाजमी इसे फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अगर आपको याद हो तो प्रीवियस क्लास में मैं इंटरफेस पढ़ा कर आया था कंप्यूटर का, जिसमें मैंने आपको बताया था कि भाई इस स्क्रीन को क्या कहते हैं, ये बार क्या कहलाती है वगैरह वगैरह। तो ये जो डेस्कटॉप स्क्रीन होती है या जो ये स्क्रीन होती है इसे कहते हैं डेस्कटॉप। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो आप वो पहले देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा ये स्क्रीन क्या होती है, ये बार क्या होती है, ये एरियाज़ क्या होते हैं, ये सब मैंने डिटेल में उस वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है। ये जो हमारे पास डेस्कटॉप स्क्रीन होती है, जब हम इस पर राइट क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये जो मेन्यू ओपन होता है इसे कहते हैं हम Pop up menu, ठीक है। क्या कहते हैं? Pop up menu, ठीक है। अगर मैं इस पे राइट क्लिक करूं, ये जो मेन्यू ओपन हो रहा है इसे नहीं कहते Pop up menu. जस्ट आप जो डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करके ओपन करते हो, जो मेन्यू ओपन होता है उसे कहते हैं Pop up menu. इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले व्यू। व्यू के अंदर आपको ये दिया हुआ है कि आपके पास ये जो आइकन्स हैं ये किस तरह से अरेंज हुए हुए हों, किस तरह से ग्रिड हुए हुए हों, या ये छोटे हों, बड़े हों, मीडियम हों, स्मॉल हों, लार्ज हों, या ये शो हों या हाइड हों, ये सब आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो मैं गया व्यू में। व्यू में जाने के बाद सबसे पहले आइकन्स के बारे में आपको पूछा हुआ है कि ये आइकन्स आपके जो डेस्कटॉप आइकन्स हैं कैसे होने चाहिए। अगर मैं इनको कर दूँ लार्ज तो देखें ये बड़े हो जाएंगे, और अगर मैं इनको कर दूँ मीडियम, इसी तरीके से अगर मैं इनको कर दूँ यहाँ से स्मॉल तो ये और छोटे हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपको लार्ज करना है यहाँ से आप लार्ज कर सकते हो, मीडियम रख सकते हो, स्मॉल रख सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, ठीक है। या इसके अलावा यही काम, ये जो आप आइकन छोटे या बड़े कर रहे हो, या आप अगर कीबोर्ड में शॉर्टकट से करना चाहो तो आप कैसे करोगे। आपके पास जो माउस में स्क्रॉल व्हील होता है जिसे कहते हैं माउस स्क्रॉल या व्हील, माउस व्हील, ठीक है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो पिक्चर है इसमें जो ये व्हील है इसे कहते हैं माउस व्हील या माउस स्क्रॉल। जब आप कंट्रोल के साथ इसको स्क्रॉल करवाओगे अपनी तरफ तो क्या होगा, आपके आइकन्स जो हैं वो स्मॉल होंगे, ठीक है। और अगर आप इसे स्क्रॉल करवाओगे अपने से अपोजिट डायरेक्शन में तो क्या होगा, आपके जो आइकन्स हैं वो लार्ज होंगे। तो नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है आपको ऑटो अरेंज आइकन्स। इनका काम क्या होगा, जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने अपने आइकन्स को इधर उधर बिखेर लिया, कोई कहाँ पर है, कोई कहाँ पर है, कोई कहाँ पर है। अभी तो मेरे पास चार हैं, मैं इजीली अगर इनकी सीक्वेंस करना चाहूँ तो मैं यहाँ पर इनको ऐसे सेट करवा सकता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मेरे पास ज्यूम कर लें यहाँ पे बहुत सारे आइकन्स हैं तो आप क्या ऐसे करोगे, इसमें तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। तो आप सिंपल क्या करो, आप करो यहाँ से राइट क्लिक, राइट क्लिक करने के बाद व्यू में जाओ और यहाँ से करवा दो इसे ऑटो अरेंज। ये खुद ब खुद अरेंज हो जाएंगे एक साइड पे जाके, ठीक है। फिर अगर आप इनको मूव करने की कोशिश करोगे ये मूव नहीं होंगे।
अगर आप आप इनको मूव करना चाहते हो तो आप क्या करो, आप राइट क्लिक करो, व्यू में जाओ और यहाँ से चेक हटा दो, ठीक है। ये अरेंज तो रहेंगे लेकिन आप इनको रीअरेंज कर सकते हो, मतलब आगे पीछे इनको सेट करवा सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, सही है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है हमें अलाइन आइकन्स टू ग्रिड। ये क्या होता है, इसको समझाने के लिए मैं थोड़ा सा इनको लार्ज कर लेता हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। जैसे ये आइकन है और ये आइकन है, देखें मैं रखना चाहता हूँ इनको ऐसे इस डायरेक्शन में, लेकिन मैं जैसे ही छोड़ूंगा तो ये तो या तो लेफ़्ट पे आ जाएगा या तो टॉप पे चला जाएगा। ये देखें जैसे ही मैं इसको रिलीज़ करता हूँ ये आ गया लेफ़्ट पे, ये बिल्कुल यहाँ नहीं आया, ये आया ऊपर, ठीक है। या अगर मैं चाहता हूँ भाई ये आए बिल्कुल ऐसे जैसे मैंने रखा हुआ ये ऐसे ही आए, लेकिन मैं रिलीज़ करूँगा या तो ये लेफ़्ट पे चला जाएगा तो बॉटम पे आ जाएगा, ये देखें बॉटम पे आ गया, ठीक है। या मैं चाहता हूँ भाई ये वाला आइकन मुझे इधर चाहिए, ये इधर नहीं आएगा, ये आ जाएगा लेफ़्ट पे थोड़ा सा स्पेस दे के, ये देखें या तो ये यहाँ आ गया। यही चीज़ क्या होती है ग्रिड। मैं चाहता हूँ ये ख़त्म हो जाए, मैं गया व्यू में, यहाँ से मैंने इसको चेक हटा दिया। अब देखें आप इन आइकन्स को जहाँ पे जैसे भी रखना चाहो रख सकते हो, ये देखो, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा किसी को भी, कोई आपको कुछ भी नहीं बोलेगा। आप इनको जैसे रखवाना चाहो इजीली रख सकते हो, कोई इशू नहीं है, सही है। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ से अलाइन ख़त्म कर दी, ठीक है। अगर मैं इनको दोबारा एक्टिव कर दूं तो ये देखें नॉर्मल हो जाएंगे। अब नहीं हो सकता, अब ये अलाइन ही रहेंगे, या तो ये ऐसे आएगा या तो ऊपर आएगा या तो नीचे आएगा, ठीक है। जैसे आप पहले कर रहे थे उस तरह से नहीं होंगे। अगर आपको दोबारा करना है आप इस पर चेक हटा दो, देन आप वर्क कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास शो डेस्कटॉप आइकन्स। अभी मेरे पास ये जितने डेस्कटॉप आइकन्स हैं ये शो हो रहे हैं, मैं चाहता हूँ मुझे नहीं शो करवाने, हाइड करने, तो मैं क्या करूँगा, मैं गया यहाँ पे और मैं यहाँ से इसको करवा दूंगा शो डेस्कटॉप आइकन पे चेक लगा हुआ है, मैं हटा दूंगा। तो देखें आपके जो डेस्कटॉप आइकन्स थे वो हाइड हो गए और जस्ट आपके पास आपकी डेस्कटॉप स्क्रीन ही नज़र आ रही है। अगर आप चाहते हो दोबारा आ जाए आइकन्स तो आप जाओ व्यू में और यहाँ से आप इस पर चेक लगा दो, ये दोबारा आ जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा next option is sort by. Sort कहते हैं बेसिकली सीक्वेंस को, तरतीब, अरेंज को, ठीक है। बाय मतलब किस तरह से, name wise, size wise, item wise या डेट मॉडिफाइड। अगर आप नेम वाइज करोगे तो ये नेम वाइज हो जाएंगे, ठीक है। साइज़ वाइज करोगे तो साइज़ वाइज हो जाएंगे, जिसका सबसे ज़्यादा साइज़ होगा वो नीचे, उससे कम साइज़, उससे कम साइज़, सबसे कम साइज़, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इसको कर देते हो यहाँ से आइटम वाइज तो क्या होगा, जो चीज़ पहले बनती जाएगी वो आती जाएगी ऊपर। जैसे ये बनाया पहले मैंने, फिर ये बनाया, फिर ये बनाया, फिर ये बनाया। अब अगर मैं कोई और चीज़ बनाऊंगा वो आएगी इसके नीचे, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ से डेट मॉडिफाइड कर देता हूँ तो क्या होगा, जो चीज़ आप न्यू बनाओगे नई, वो चीज़ आएगी ऊपर। ये नॉर्मली जो हुआ हुआ होता है नेम वाइज हुआ हुआ होता है, सही है। इसके अलावा अगर आप यहाँ से आ जाओ रिफ़्रेश, रिफ़्रेश कर सकते हो आप। रिफ़्रेश से क्या होगा, कुछ इस तरह से आपकी स्क्रीन, आपके जो आइकन्स होंगे वो ब्लिंक होंगे, ठीक है, और आपके दिल को तसल्ली मिलेगी, हाँ भाई हमारा जो कंप्यूटर है वो रिफ़्रेश हो रहा है, ठीक है। और अगर आप ये कीबोर्ड से करना चाहो, शॉर्ट की से करना चाहो, तो इसकी शॉर्ट की होती है एफ फाइव, आप इजीली कर सकते हो, लेकिन उसके लिए पहले आपको वन टाइम यहाँ से करना पड़ेगा, देन आप एफ फाइव करो और इस तरह से आप अपने आइकन्स को ब्लिंक करवा सकते हो, मतलब रिफ़्रेश कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आज की छोटी सी क्लास आपको अच्छी लगी होगी और समझ आ गई होगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई क्लास के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।